नमस्कार दोस्तों। दोस्तों, इस वीडियो में आज मैं बताऊंगा कि यदि आप सरकारी नौकरी करते हैं, इवन प्राइवेट नौकरी भी करते हैं या तो आपको आपको एक लीव दिया जाता है जिस जो अभी हाल ही में शुरू किया गया है 2016 से, तो उसको मैटरनिटी लीव और Paternity Leave बोलते हैं। इससे पहले एनुअल, सीएल और सिक लीव और भी कई लीव है जो प्रोवाइड किए जाते थे सेंट्रल गवर्नमेंट के थ्रू या स्टेट गवर्नमेंट भी प्रोवाइड करता है। तो अभी इस वीडियो में हम चर्चा करेंगे कि जो आपको पैटर्निटी और मैटरनिटी लीव दिया जाता है इसके क्या-क्या कंडीशंस हैं। तो आज मैं, मैं, मैं अपने एक लेटर आपको दिखाऊंगा, उसमें जो आपको समझाऊंगा कि ये इसका क्या कंडीशन है, किस कंडीशन में आपको ये पैटर्निटी और मैटरनिटी लीव दिया जाता है। तो जैसे सब्जेक्ट आप पढ़ सकते हैं, जैसे तो grant of child adoption leave to women services officers in defence forces and paternity leave to defence forces male service personnel during the birth as well as the adoption of a child. यदि आप किसी बच्चे को अडॉप्ट करते हैं तो भी, और अगर बर्थ, बर्थ से ही आपके पास है तो भी आपको Paternity Leave या मैटरनिटी लीव मिलेगा। तो जो वोमेन सर्विस करती है तो उसको 180 डेज दिया जाता है, चाहे वो PC as well as SSC women officers हो तो भी। तो इसके भी कुछ कंडीशन है कि जो आपको मैटरनिटी लीव दिया जाएगा वो दो बच्चे आपके हैं या उससे कम है तो ही आपको मैटरनिटी लीव दिया जाता है। मैक्सिमम दो बच्चे तक ही आपको दिया जाएगा, तीसरा बच्चा होगा तो उसमें नहीं मिलेगा। और ये जो इसके कंडीशंस है, दूसरी कंडीशंस ये है कि ये आप एनुअल लीव के साथ कंबाइन आप ले सकते हैं। और जैसे वोमेंस के केस में है, ये लिखा हुआ है, देखिए ये जो, अ, पैरा नंबर बी का जो ये देखिए, तो इसमें लिखा हुआ है if the age of child is less than nine months the maximum period of four months, two months annual leave and two months furlough leave authorise the extend leave. अगर बच्चे की उम्र नौ महीने से कम है तो आपको चार महीने दिए जाएंगे। If the child is nine months and above but less than twelve months leave up to three months. आपको अगर चा-, बच्चे की जो उम्र है वह नौ महीने से ऊपर है और बारह महीने से कम है तो आपको थ्री मंथ्स दिए जाएंगे। और, अ, अब आते हैं Paternity Leave. ये, ये तो हुआ मैटरनिटी लीव जो एक लेडीज़ को प्रोवाइड किया जाता है, और अब आता है maternity leave, uh, sorry Paternity Leave. तो ये पैरा नंबर थ्री आप देख सकते हैं, pa-, paternity leave on birth of a child. इसमें देखिए, इसमें शो किया गया है कि defence forces male services personnel may be sanction paternity leave of fifteen days on birth of a child subject to the following conditions.
तो दोस्तों, ये पंद्रह दिन आपको एक मेल को दिया जाता है Paternity Leave के तौर पर, जिसमें कंडीशन, तीन कंडीशन है जो आप इसमें देख सकते हैं, लेटर में पढ़ा पढ़ सकते हैं आप। तो फर्स्ट कंडीशन देख लीजिए आप, कहा कि service personnel should have less than two surviving children. जो सर्विस पर्सन है उसको दो बच्चे से कम होने चाहिए। और, और बी ब्रेवो, ब्रेवो में दिया गया है leave to be granted during the period of confinement, confinement of his wife up to a period of fifteen days before और up to six months from the date of delivery of a child. तो दोस्तों, आपकी जो मैडम को देखभाल के लिए आपको पंद्रह दिन की जो छुट्टी दिए जाते हैं, उसमें आप उसको, इसमें कंडीशन दिया गया है कि जो अब आपके बच्चे जन्म लेते हैं उसके छः महीने के अंदर आपको वो छुट्टी काटनी पड़ेगी। और तीसरा है, तीसरा देख सकते हैं paternity may be combined with annual leave. दोस्तों, ये एनुअल लीव में के साथ आप जा सकते हैं। जैसे आपको साठ दिन एनुअल लीव मिलते हैं तो आप पचहत्तर दिन की छुट्टी एक साथ आप जा सकते हैं। सीएल के साथ आप इसको नहीं काट सकते हैं, जो आपको सीएल तीस दिन मिलते हैं। अब आते हैं तो बर्थ ऑफ चाइल्ड था, और दूसरा आप एडॉप्शन ऑफ ए चाइल्ड है। दोस्तों, अगर आप किसी बच्चे को एडॉप्ट करते हो, एडॉप्ट का मतलब कि आपके कहीं से जैसे आ, आ, मतलब कहा गया है कि एडॉप्शन मतलब कहीं से बच्चे आप लाते हो तो उसको आप पोसते हो पालते हो, तो उसमें इस कंडीशन में आपको उस, उस कंडीशन में भी आपको पंद्रह दिन की छुट्टी दिए जाएंगे Paternity Leave के तौर पर। लेकिन Paternity Leave में इसमें ये कंडीशन सेम कंडीशन है कि आपको service person should have less than two surviving children, अभी दो बच्चे से कम होने चाहिए। और इसमें भी है कि child should be below the age of one year on the date of valid adoption. जब आप एडॉप्शन कर रहे हैं तो उसमें एक साल से कम बच्चे की उम्र होनी चाहिए। तीसरा कंडीशन ये है कि leave to be granted for a period of fifteen days within six months from the date of valid adoption. तो इसमें देख सकते हैं कि जो आपको दिए जाएगा पंद्रह दिन की छुट्टी, जो वो सिक्स मंथ्स जो आपको होना चाहिए, सिक्स मंथ के अंदर ही आपको दिया जाएगा। जब आप वैलिड एडॉप्शन आपका है, एडॉप्शन ऑफ डेट है, उसके, उसके अंदर ही दिया जाएगा। चौथे कंडीशन ये है paternity leave may be combined with annual leave. Paternity leave annual leave के साथ आप जा सकते हैं। सेम कंडीशन है जो ऑन बर्थ ऑफ चाइल्ड है। तो दोस्तों, इस वीडियो में आज यही था। तो वीडियो कैसा लगा ये ज़रूर कमेंट में बताइएगा, और वीडियो को अच्छा लगे तो आप लाइक कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। तो बहुत बहुत धन्यवाद आपको वीडियो देखने के लिए।